सुप्रभात नन्हे Goenkans, कक्षा दो के छात्र और छात्राओं। बच्चों, आज हम पढ़ रहे हैं, यानी कि दोहरा रहे हैं पाठ दस, जन्मदिन। मैंने यहाँ पर कुछ इस केक, जो भरत का केक है, उसके लिए, यानी कि उस टॉपिक पर, उस शीर्षक पर भरत के जन्मदिन का केक, उस पर मैंने पांच वाक्य लिखे हैं। ये वाक्य आपको पढ़ना है और अपनी लेखन पुस्तिका पर लिखना है। ठीक है बच्चों, हम पहला वाक्य पढ़ते हैं। ये भारत के जन्मदिन का केक है। इस केक को देख के मैंने ये वाक्य एक लिखा है। ऐसे ही अगर आपको कोई सा भी चित्र दिया हो, उस पर आपको वाक्य लिखने के लिए बोले तो आप पहले चित्र पे ध्यान दीजिए, कहानी पे ध्यान दीजिए, फिर आप ये वाक्य लिखें। दूसरा वाक्य है, ये केक उसकी माँ ने बनाया है। ये हलवे का बना हुआ केक है। जो भरत की माँ ने उसके लिए हलवे का एक बड़ा सा केक बनाया था। यह हलवे का बना हुआ केक है। यह बिल्कुल गोल आकार का है, यानी कि गोल आकार का, यानी कि गोल है। इस पर सात मोमबत्तियां लगी हुई हैं, क्योंकि इस पे सात मोमबत्तियां लगी हुई हैं क्योंकि भरत सात साल का हो गया था, इसीलिए उसकी माँ ने इस पे सात मोमबत्तियां लगाई थी। ठीक है बच्चों, आज का पाठ यहीं तक। हम अगली कक्षा में फिर से मिलेंगे।